tahirgora के शो बिला तकल्लुफ़ में मैं हलीमा सादिया आप सबको खुश आमदीद कहती हूँ। आज मैं tahirgora के साथ बातचीत करूंगी भारत के प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी के अपकमिंग नमस्ते अमेरिका विजिट, अमरीकी सेक्रेटरी खारजा टोनी ब्लिंकन के दौरा चीन, पाकिस्तान के सियासी और माली क्राइसिस और पाकिस्तानी इंसानी स्मगलर्स के हाथों कीमती इंसानी जानों के जाने की होलनाक दास्तानों के हवाले से। जैसा कि हम जानते हैं कि भारत के प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी यूएसए का दूसरा तारीख साज विजिट कर रहे हैं, जो कि 21 से 24 जून को हो रहा है। यूएसए में दूसरी बार यूएस कांग्रेस को खिताब करने वाले ये पहले भारतीय वज़ीर आज़म हैं। इस सिलसिला में प्रेसिडेंट बाइडन और फर्स्ट लेडी उन्हें स्टेट डिनर भी दे रहे हैं और PM Modi के इस विज़िट के पस मंज़र में पाकिस्तान के वज़ीर दिफा जनाब ख्वाजा आसिफ साहब का कहना है कि पाकिस्तान को अमेरिका के साथ बढ़ते हुए ताल्लुकात पर कोई एतराज़ नहीं, लेकिन ये सब कुछ पाकिस्तान की कीमत पर नहीं। आप इसको कैसे देखते हैं और इस पर क्या तबसरा करना पसंद करेंगे?
देखिए, पाकिस्तान के वज़ीर दिफा ख्वाजा आसिफ ने अभी रिसेंटली एक इंटरव्यू दिया है जिसमें इस तरह की बातें की जिनका आपने इशारा दिया। आ, मेरा ये ख्याल है कि अब पाकिस्तान इस पोजीशन में नहीं कि कोई एतराज़ कर सके। आ, पहले माजी में कोई पंद्रह बीस साल पहले तो पाकिस्तान एतराज़ भी कर लिया करता था। अब पाकिस्तान को पता है कि वो एतराज़ नहीं कर सकता, लेकिन उनको तशवीश ज़रूर है। मेरी ज़ाती राय में उनको तशवीश भी नहीं होनी चाहिए, इसलिए कि भारत के अमेरिका के साथ अपने ताल्लुकात हैं, पाकिस्तान के अमेरिका के साथ अपने बिगाड़ हैं। चूँकि इनके ताल्लुकात हुआ करते थे, अच्छे होते थे, अब इतने अच्छे नहीं रहे, काफ़ी उसमें बिगाड़ आ चुका है। तो वो उनकी अपनी वजूहात है। अब उनका ये कहना कि ये सब कुछ पाकिस्तान की कीमत पर नहीं होना चाहिए, तो ये एक फ़नी सी बात है। पाकिस्तान की कीमत से उनकी क्या मुराद है, मैं ये समझने से कासिर हूँ कि एट what cost, क्या वो अमेरिका को पाकिस्तान के साथ वैसे ही ताल्लुकात रखने पर मजबूर कर सकते हैं जैसे वो पहले ताल्लुकात रखा करते थे? मजबूर तो खैर वो पहले भी नहीं कर सकते थे, मगर कोई ना कोई इनडायरेक्ट अफ़गानिस्तान के हवाले से, चूँकि अफ़गानिस्तान का जो क्राइसिस है रशियंस के आने से ऑनवर्ड, आप समझिए कि 2021 तक चलता रहा, जब तक अमरीकी अफ़गानिस्तान से चले नहीं गए 1979 से।
टू थाउज़ेंड ट्वेंटी अगस्त तक रहा। तो वो एक पाकिस्तान के पास एक लेवरेज होता था अमरीकियों से बात करने के कॉन्टेक्स्ट में, अब वो लीवरेज भी नहीं रहा। फिर अमरीकियों को ये भी अंदाज़ा है कि पाकिस्तान के हाथों काफ़ी उनका बिट्रेल हुआ। उसामा बिन लादेन की एबटाबाद में जो हलाकत है, वो इसका एक मुंह बोलता सबूत है कि वो पाकिस्तान आर्मी की नाकों नीचे रह रहे थे और दुनिया के सबसे बड़े वांटेड टेररिस्ट थे in the eyes of United State of America और उनके नाम पे दहशतगर्दी को ख़त्म करने के लिए अमेरिका ने billions and billions dollars Pakistan को दिए और उसके बाद उसामा बिन लादेन निकले एक घर से जो एबटाबाद में था और वो भी काकूल अकेडमी जो आर्मी का एक बहुत ही स्ट्रॉन्ग होल्ड ठिकाना है, उससे कोई करीब कहते हैं चंद सौ गज के फासले पे या चंद किलोमीटर के फासले पे। तो ज़ाहिर है अमेरिकन ये सारी सूरत हाल को समझ चुके हैं और अमेरिकन समझते हैं कि ये जो मसला है ये बहुत गंभीर है। तो इन हालात में पाकिस्तान का ये कहना कि हमारी कॉस्ट पे इंडिया के साथ आप तल्लुकात ना बढ़ाएं, ये एक फ़नी सी बात है और बहुत ही आ, मैं समझता हूँ बचकाना बात है कि इसका कोई तुक नहीं बनता ये जुमला कहने का। और बहरहाल अब ये है कि प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी भारत में होंगे एक रोज़ बाद और माफ़ी चाहता हूँ प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी अमेरिका में होंगे एक रोज़ बाद और जब वो अमेरिका में होंगे तो बहुत अहम मुलाकात भी है उनकी, फिर उनका स्टेट गेस्ट होना बहुत इम्पॉर्टेंट है उनके लिए, एक स्पेशल डिनर फर्स्ट लेडी और वो दे रहे हैं। तो ज़ाहिर है मतलब पाकिस्तान के लिए परेशानी की बात यह है कि वो अपने बेइंतहा जिसे कहते हैं फिनेंशियल और पॉलिटिकल क्राइसिस से गुजर रहे हैं और भारत जिसके साथ वो अब तक हर एक मामले में मुवाज़ना करते नहीं थकते थे, भारत अब उनकी यानी पाकिस्तान की दस्तरस से बहुत दूर बहुत आगे जा चुका है, हर एतबार से, माली इस्तेहकाम के एतबार से, पॉलिटिकल जो उनकी है जर्नी उसके एतबार से, और अब यानी भारत पाकिस्तान को पकड़ाई नहीं दे रहा। तो ये एक फ्रस्ट्रेशन है। On the other hand Pakistan के हालात ऐसे हैं कि ख़ुद पाकिस्तान भी दूसरी तरफ यानी पताल की तरफ जाता हुआ पाकिस्तानी एलीट को नज़र आ रहा है और वो भी उनको पकड़ाई नहीं दे रहा कि वो नीचे को खिसकता चला जा रहा है और भारत जिसके साथ वो मुकाबले का ऑब्सेशन रखे हुए अब तक पागल हो चुके हैं, तकरीबन पूरी कौम नफ्सियाती मरीज़ बन चुकी हुई है। वो अब ये परेशानी है कि वो ऊपर की तरफ जा रहा है पकड़ने के काबिल नहीं रहा और ये नीचे की तरफ फिसल रहे हैं, वो फिसलने को रोकने के काबिल नहीं है, तो ये एक फ्रस्ट्रेशन की सूरत हाल है।
ख्वाजा आसिफ साहब का मज़ीद कहना था कि अमेरिका हमें किसी हार्ड चॉइस में ना डाले। फिर उसके बाद उन्होंने भारत में सेकुलरिज्म को ख़दशे में जाता महसूस किया और कहा कि है। तो इस सिलसिले पे आपका क्या तबसरा है, आप क्या देखते हैं?
देखिए, ये दोनों सवालात आपके जो हैं उनका मैं बारी बारी जवाब देता हूँ। पहला तो मामला ये है कि उन्होंने अमेरिका को एक तरह से वार्निंग दी है, या मैं ये भी कह सकता हूँ थ्रेट किया है कि अगर आपने हमारी कॉस्ट पे भारत के साथ बहुत अच्छे ताल्लुकात बनाए, ज़ाहिर है भारत इस दौरा के दौरान प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी अमरीकी टेक्नोलॉजी भी आगे लेने जा रहे हैं, तो वो ये कहना चाह रहे हैं कि अगर आपने ये सब कुछ किया तो आप हमें हार्ड चॉइस दे रहे हैं, यानी हमें मुश्किल में डाल दें। अब मैं इस बात को भी समझने से कासिर हूँ कि कौन सी हार्ड चॉइस। क्या वो ये कहना चाह रहे हैं कि अगर आप हमारे साथ नहीं हैं तो फिर हम आपके दुश्मनों के साथ खड़े हो जाएंगे? तो दुश्मनों के साथ कौन दुश्मन? यानी पाकिस्तान की मुराद चाइना ही हो सकता है। अब पाकिस्तान का ये कहना कि जी आप अगर हमारे साथ नहीं हैं, भारत के साथ खड़े हैं, तो हम फिर चीन के साथ चले जाएंगे, तो चीन के साथ ऑलरेडी है पाकिस्तानी, इसमें कौन सी ऐसी बड़ी बात है? एटलीस्ट पाकिस्तान की इस्टेब्लिशमेंट या पाकिस्तान के पॉलिटिकल एलीट्स। अब क्या इनकी मुराद ये है कि कहना चाह रहे हैं हम रूस के साथ चले जाएंगे? तो अमेरिका को क्या इसकी परवाह हो सकती है? ना तो इनको रूस से कुछ मिलना है और चीन से जो कुछ इनको मिल रहा है इससे ज़्यादा तो चीन से भी कुछ नहीं मिलना। तो अमेरिका के लिए कोई इसमें वार्निंग नहीं है, कोई थ्रेट नहीं है जो ख्वाजा आसिफ दे रहे हैं। मैं ये समझता हूँ कि पाकिस्तान को बहुत संजीदगी से ये सोचना चाहिए कि इस तरह की ख़ारजा पॉलिसी का, इस तरह के नैरेटिव का, इस तरह की बचकाना बातों का इनको क्या फ़ायदा। और फिर ये सब बातें, ये ख़ारजा पॉलिसी, ये सब इनकी इसलिए है कि ये भारत मुखालफत और अमेरिका के ख़िलाफ़ भी एक अवाम में जज्बात उभारने का रवैया है, जबकि ये अमेरिका के आगे हाथ फैलाए बैठे हुए हैं। आईएमएफ का मामला हो, एफ सिक्सटीन तैयारों की टेक्नोलॉजी का मामला हो, अमेरिका की मज़ीद अमदाद लेने का मामला हो, और फिर वो जो पाकिस्तानी अवाम में एक इमरान खान से लेके ये भी सरकार और सब वहाँ के लोग ये कहते रहते हैं कि अमेरिका का जो यार है गद्दार है। मैं इन सबसे ये पूछना चाहता हूँ कि ये जो अमरीकी एम्बेसी के बाहर वीज़ों की लंबी लंबी कतारों में लगे हुए लोग हैं, तो फिर ये वहाँ से निकल आए अगर ये इतने ही सिंसियर हैं। यूरोपियन दुनिया जो इनके लिए काफरों की दुनिया है, उनकी एम्बेसियों से बाहर जो उन्होंने कतारें लगाई हैं उससे बाहर निकल आए। तो इस सारी सूरत हाल में ये सब बचकाना बातें हैं कि ये कहना कि अगर अमेरिका ने आ, हमारी कॉस्ट पे कुछ किया तो हमें फिर हार्ड चॉइस में डाल देंगे। तो does America really care any more कि इनकी हार्ड चॉइसेस क्या हैं? इनकी हार्ड चॉइसेस एक्चुअली इनके लिए हार्ड है। यानी शायद ये कहना चाह रहे हैं कि आप हमें और मुसीबतों में डाल देंगे, आप हमें मज़ीद हार्डशिप में डाल देंगे कि अगर आप हमारा साथ नहीं देंगे। शायद ये कहना चाहते हो। मैं ये बात तंज़न कह रहा हूँ। अब जो आपने दूसरी बात पूछी, यानी इस्लामी जमहूरिया पाकिस्तान जिसका ऑफिशियल नेम है, इस्लामी जमहूरिया पाकिस्तान का जो वज़ीर है या वहाँ की जो लीडरशिप है, उनको भारत में सेकुलरिज्म के ख़ात्मे का खदशा लगा रहता है। पहले अपने मुल्क को तो सेकुलर मुल्क बनाएं। अच्छा, भारत तो आज भी अपने आप को हिंदू राष्ट्र तो नहीं कह रहा, भारत तो आज भी सेकुलरिज्म के रास्ते पर ही है। अब ये अलग बात है कि जो सेकुलरिज्म की मानी भारतीय मुसलमान हों, पाकिस्तानी मुसलमान हों, या जो लेफ्ट के लोग हैं वो जो समझते हैं वो भी सेकुलरिज्म के मानी नहीं है। सेकुलरिज्म के अगर असल मानी किसी ने मालूम करने हैं तो वो फ्रांस से सीखे जाके कि separation of religion and politics क्या होता है। और ये प्रैक्टिकली, ये एक अलग बहस है, किसी दिन हम कर सकते हैं, प्रैक्टिकली ये कितना पॉसिबल है। सेकुलरिज्म तो अमेरिका, कनाडा की सियासत में भी मुकम्मल तौर पर नहीं और शायद फ्रांस में भी मुकम्मल तौर पर नहीं है। वहाँ पर भी चर्च जो है या मज़हब जो है वो असरअंदाज इनडायरेक्टली या डायरेक्टली हो रहा होता है। लेकिन ये सेकुलरिज्म के जिस तरह मानी पाकिस्तान के मीडिया के लोग, पाकिस्तान के नाम निहाद रोशन ख्याल लोग जिनको कोई रोशन ख्याली की डेफिनेशन का भी नहीं पता, उनको भारत के अंदर सेकुलरिज्म के ख़ात्मे का बड़ा अफसोस होता है। हालांकि अगर भारत हिंदू राष्ट्र भी बन जाए तो भी भारत में सेकुलरिज्म ख़तरे में नहीं है, इसलिए कि हिंदू राष्ट्र में भी सेकुलरिज्म की जड़ें मजबूत हैं। लेकिन ये एक बारीक बात है जिसको बहरहाल ये जो नारे लगाने वाले गिरोह होते हैं वो नहीं समझ सकेंगे। बहरहाल पाकिस्तान के वज़ीर ख़ारजा हों या वज़ीर दाखिला हों या वज़ीर दिफा हों या पाकिस्तान के साबिक प्राइम मिनिस्टर इमरान ख़ान हों या पाकिस्तान की इस्टेब्लिशमेंट हो, इनको भारत के अंदर सेकुलरिज्म के ख़ात्मे का बहुत डर रहता है। ख़ुद ये इस्लामी जमहूरिया पाकिस्तान के अमीन हैं और वो चाहते हैं कि इस्लामी जमहूरिया ही इधर रहे, जमहूरियत बेशक हो ना हो, इस्लाम ही इधर रहे, मगर दूसरी जगहों पे इनको सेकुलरिज्म सूट करता है, ये इसी चक्कर में रहते हैं।
अभी हाल ही में भारत के एक बहुत मशहूर सहाफ़ी राहुल कंवल ने सी एन एन के एक बहुत मशहूर सहाफ़ी फरीद ज़करिया से इंटरव्यू में इंटरव्यू किया, जिसमें फरीद ज़करिया साहब ने मोदी जी की अक्सर पॉलिसीज़ को बहुत सराहा, लेकिन उन्होंने बीजेपी की तरफ से सियासत में मुसलमानों को टिकटें ना देने के मामले को एक मसला बताया। तो क्या आप समझते हैं कि मोदी जी के विज़िट टू अमेरिका में कुछ तंजीमें ये सवाल दोबारा उठाएंगी, ये सवाल दोबारा ज़ेर बहस आएगा?
मेरा ये ख्याल है कि कुछ तंजीमें जो गालिबन इंडियन मुस्लिम्स की वहाँ पे हैं या नाम नहाद लेफ़्ट की हैं, वो ये सवाल मोदी जी से बराह रास्त तो नहीं कर सकेंगे, क्योंकि मेरे इल्म में है कि शायद कोई ऐसी प्रेस कॉन्फ्रेंस मोदी जी की नहीं है जिसमें ये तंजीमें और मोदी जी रूबरू कोई सवाल जवाब कर सकें, और ना ही मोदी जी को ऐसी ज़रूरत है कि इस तरह की जो हॉलो और शैलो तंजीमों को वो जवाब देते फिरें। लेकिन इन तंजीमों से जो ये बातें करते रहते हैं, मैं पूछना चाहता हूँ फरीद ज़करिया साहब, जिनकी मैं इज़्ज़त भी करता हूँ, लेकिन कुछ मामलात में वो भी इन तंजीमों के एजेंडे के हाथों हाईजैक से हो जाते हैं। मैं उनसे भी पूछना चाहता हूँ कि ये तंजीमें और ख़ुद फरीद ज़करिया अमरीकी सेनेट से ये सवाल पूछें कि आज भी अमेरिका में कोई रफली बताया जाता है, जो अनऑफिशियल स्टैट्स हैं, कोई चार मिलियन के करीब मुसलमान रहते हैं अमेरिका की 330 मिलियन की पॉपुलेशन में। आज तक अमरीकी सेनेट में कोई सेनेटर मुसलमान नहीं हुआ। तो ये सवाल तो वो खुद अमेरिका से पूछे ना कि भाई अमरीकी सेनेट में आज तक कोई मुसलमान सेनेटर क्यों नहीं हुआ। एक बार एक तुर्की बैकग्राउंड के एक साहब थे, मिस्टर हेमंत, प्रॉबली मुझे उनका नाम कुछ इस तरह याद आ रहा है, उन्होंने सेनेट के लिए कंटेस्ट किया था, वो हार गए थे गालिबन पेंसिल्वेनिया से। लेकिन आज तक कोई सेनेटर बन नहीं सका मुसलमान बैकग्राउंड का। जबकि यहाँ पे जो आइडेंटिटी पॉलिटिक्स है अमेरिका में हो, कनाडा हो, काफ़ी फैली हुई है और कोटे की बेस पर कहते हैं जी इतना कोटा है, जो हमारे यहाँ की इस्तिलाह होती थी, तो कोटे की बेस पर हम अपने लोग लाएंगे, जो कि जमहूरियत की खुद नफ़ी है कोटे की बेस पर लाना। क्योंकि जमहूरियत की जो असल है, डेमोक्रेसी की जो असल स्पिरिट है, वो तो ये है कि काबिल लोग हों तो आ जाएं। अच्छा, अब मैं आता हूँ कांग्रेस की तरफ। 400 प्लस 430 प्लस हैं प्रॉबेबली कांग्रेस में, अमेरिकन कांग्रेस के मेंबर। उनमें दो ख़वातीन मुसलमान हैं, इल्हान उमर और गालिबन राशिदा एक का नाम है। और वो भी उन कॉन्स्टिट्यूंसी से आई, वो मुसलमान होने को नहीं आई थी कि उन्होंने अपने आप को बताया हम मुसलमान हैं। वो उन कॉन्स्टिट्यूंसी से इलेक्ट हुई जहाँ पे वो इलेक्ट हो सकती थी, जहाँ पे लोग उनको वोट देते थे। तो ये एक था खुश आइंद मामला। हाँ, इसके साथ साथ दो और कॉन्वर्ट्स हैं मुस्लिम्स, वो भी कांग्रेस के मेंबर हैं, जो पहले मुस्लिम नहीं होते थे। उनका नाम भी अभी भी वो अमेरिकन क्रिश्चियन नेम्स हैं, मुझे भूल रहे हैं उनके नाम, वो भी हैं, मगर वो भी कोई कन्वर्ट मुसलमान होने के नाते नहीं बने। वो अपने इलाकों में उनकी पॉलिटिकल कोई होगी, आ, आ, कोई वेल्थ होगी तो जिसकी वजह से वो बने। इंटरेस्टिंगली एक ऐसे भी कांग्रेसमैन है, मुझे उनका भी नाम याद नहीं आ रहा, जो पहले मुसलमान होते थे, कन्वर्ट क्रिश्चियन हो गए, वो भी बने हुए। तो ये कोई फेथ की बेस पे नहीं है कि जी मज़हब इनका ये था इसलिए ये इलेक्ट हुए या सेलेक्ट हुए या उनको टिकटें मिली या ये पार्लियामेंट में पहुँचे, कांग्रेस में पहुँचे। वो अपने अपने इलाकों में कोई अपनी जान रखते होंगे, इसलिए वो इलेक्ट हो गए। अब भारत की हम बात करते हैं, भारत में बीजेपी पर ये इल्ज़ाम ज़रूर है कि उनकी तरफ से टिकटें मुसलमानों को नहीं दी गई। अब मेरे पास इंफॉर्मेशन नहीं है कि कितने मुसलमानों ने वहाँ पे टिकटें मांगी थी, क्या कोई मुसलमान लीडरशिप ने टिकटें मांगी थी। मैं बहुत सारे ऐसे लोगों को जानता हूँ जो मुसलमान हैं, हमारे अपने दोस्त, आपके और मेरे दोस्त डॉक्टर गुलरेज शेख जी हैं, जो बीजेपी के स्पोक्स पर्सन हैं मध्य प्रदेश से। बहुत सारे और लोग हैं, गालिबन यूपी के भी एक मिस्टर इस्लाम शेख शायद उनका नाम है, मुझे ठीक से याद नहीं आ रहा, वो भी स्पोक्स पर्सन है। तो मेरा ये ख्याल है कि जो जो भारत के मुसलमान या भारत की मुसलमान लीडरशिप बीजेपी के साथ अपने आप को ज़्यादा जोड़ेगी और अपने धर्म से उठ के भारत की बात करेगी तो बीजेपी उनको टिकटें देगी। मगर टिकटें भारत में, जो मैं समझ सका हूँ भारत की पॉलिटिक्स, टिकटें उनको मिलती हैं जो जीत सकते हों, चूँकि बड़ी बड़ी पॉलिटिकल पार्टियां वहाँ पे ये अफोर्ड नहीं करती कि सिर्फ कोटे में टिकटें दे दी जाएं, जी चलिए दुनिया को दिखाने के लिए टिकटें दे दें, भले से उनका कैंडिडेट वहाँ से हार जाए। अभी रिसेंटली गालिबन मई में ही, मई 2023 में यूपी में जहाँ पे वहाँ के प्रीमियर वज़ीर आला जो हैं, प्रधान वहाँ के जो हैं क्या कहते हैं भारत में चीफ मिनिस्टर जी मुख्यमंत्री।
मुख्यमंत्री
वो चीफ मिनिस्टर योगी आदित्यनाथ जी के प्रोविंस में यूपी में वहाँ पे यूपी के जो बॉडी इलेक्शंस होते हैं यानी सॉर्ट ऑफ म्यूनिसिपल इलेक्शंस उनमें अभी 61 मुस्लिम कैंडिडेट्स कामयाब हुए हैं। तो जब और वो बीजेपी की पार्टी की तरफ से थे। और जब वो 61 वहाँ पे बॉडी इलेक्शंस में कामयाब होते हैं तो इसका मतलब यह है कि बीजेपी को वो लोग इस काबिल लगते थे कि उन्होंने उनको आगे किया। तो I hope कि जब मुसलमान लीडरशिप जो बीजेपी के साथ एफिलिएट होना चाहती है वो धर्म से ज़रा उठ के ऊपर अपनी काबिलियत दिखाएँगे तो बीजेपी उनको ज़रूर वोट देंगी। लेकिन on the other hand Bharat में मुसलमान जो लोग हैं उनकी अपनी पॉलिटिकल पार्टीज़ हैं। ठीक है? तो मतलब वो अपने तौर पर अब अगर अब तक कोई ज़्यादा पार्टियाँ वो अगर अपने तौर पर कोई ज़्यादा सीटें नहीं ले सके तो ये उनकी अपनी पॉलिटिकल एबिलिटी में कमी का मसला है। Hopefully with the passage of time वो अपने आप को भारतीय जनता में ये साबित करेंगे कि भाई वो इस काबिल हैं कि उनको वोट मिले, क्योंकि किसी भी कॉन्स्टिट्यूंसी में, चाहे वो अमेरिका की हो, कनाडा की हो, भारत की हो, उसमें सिर्फ कोई एक धर्म के लोग नहीं रहते होते, उसमें सभी धर्मों के लोग रहते हैं। तो वो जो मोदी जी का भी कहना है कि हम धर्मों से ज़रा ऊपर उठ के पॉलिटिक्स भी कर लें, ये एक अलग बात है कि बीजेपी पर ये एतराज़ होता है कि वो हिंदू धर्म की बात करते हैं तो करनी चाहिए उनको, इसलिए कि हिंदू अक्सरियत का मुल्क है। लेकिन इसके बावजूद प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी ये कहते हैं कि सबका साथ, सबका विकास, लेकिन बीच में मैं समझता हूँ कि धर्म का फैक्टर भी आता है। वो फैक्टर तो खुद अमेरिका में है, चर्च कितना अमेरिका में इन्फ्लुएंशियल है, इवन कनाडा में भी कहीं ना कहीं पार्ट प्ले कर देता है रूरल कॉन्स्टिट्यूंसी में तो चर्च। इवन जो हमारी ये जो टोरंटो की कॉन्स्टिट्यूंसी, ग्रेटर टोरंटो एरिया की कॉन्स्टिट्यूंसीज हैं, उसमें क्या हमारे जो हैं डिफरेंट अदर देन चर्च जो हमारे रिलीजियस सेंटर्स हैं, चाहे वो मस्जिदें हों, गुरुद्वारे हों, मंदिर हों, वो भी तो अपना पार्ट प्ले करते हैं डायरेक्टली या इनडायरेक्टली। तो अगर बीजेपी में भी ये एक फैक्टर है तो उनकी अक्सरियत है वो है। लेकिन अगर कोई कैंडिडेट मजबूत सामने आएँगे मुस्लिम कम्युनिटी से, जिसके बारे में पार्टी को ये अंदाज़ा हो कि ये जीत के दिखाएँगे अपने बलबूते पर, यानी अपने बलबूते पर से मेरी मुराद ये है कि कम्युनिटी या मुस्लिम या फेथ बलबूते पर नहीं, अपनी पॉलिटिकल विजडम के बलबूते पर तो ज़रूर उनको टिकटें मिलेंगी।
अभी हाल ही में अमरीकी फॉरेन सेक्रेटरी टोनी ब्लिंकन ने दौरा चीन किया। सो अब हमारे नाजरीन को थोड़ा सा तफसील से बताइए कि आप इसको कैसे देखते हैं और इसका क्या इम्पैक्ट होगा।
टोनी ब्लिंकन का ये दौरा बड़ा इंपॉर्टेंट है। ग़ालिबन पाँच साल के अरसा के दौरान, गुज़िश्ता पाँच साल के अरसा के दौरान पहली बार किसी हायर अमेरिकन ऑफिशियल का विज़िट है चाइना का। चूँकि चाइना के साथ अमेरिका की जो टेंशन है वो पाँच सात सालों से काफ़ी गहरी है और ये कोई सरकारों की टेंशन नहीं है, यानी अमरीकी गवर्नमेंट जो कि इस वक्त बाइडन की है, डेमोक्रेट्स की, इससे पहले रिपब्लिकन रिपब्लिकन की थी सदर ट्रंप की, तो वो दोनों सरकारों में चीन के साथ बहुत सर्द मेहरी का मामला रहा। उसकी वजह चीन की जो इंटरनेशनल ट्रेड पॉलिसियों में अकॉर्डिंग टू अमेरिका जो वायलेशन है वो फैक्टर था, ताइवान का मसला है, फिर चीन के एक्सपेंशनिज्म का मामला है, फिर जो चीन की तरफ से जो प्रोडक्ट्स की जालसाजी होती है वो है, और बीच में कोविड भी एक मामला रहा। तो इस सारी सूरत हाल में पाँच साल के अरसा में ये पहला हाई प्रोफाइल अमेरिकन ऑफिशियल का विज़िट टू चाइना था। और जो हमने अखबारात में, मीडिया में पढ़ा, उसके मुताबिक तो यही है कि ये जो विज़िट था ये एक तरह से आइस ब्रेकिंग थी जो अब तक की सर्द मेहरी बनी हुई है दोनों मुल्कों में। कोई बहुत बड़ी पेशरफ्त नहीं हुई। जहाँ चीन खड़ा था वहाँ चीन खड़ा है, जिस मौक़ पे अमेरिका खड़ा था उस मौके पे अमेरिका भी खड़ा है। इस दौरे के बाद चाइना की न्यूज़ एजेंसी ने ये रिपोर्ट किया कि तल्लुकात जो हैं वो आगे जाकर बेहतर डेवलप होने का इम्कान है, और इस हवाले से वो चाइनीज़ न्यूज़ एजेंसी ने कहा ये बहुत अच्छा दौरा रहा। मैं भी ज़ाती तौर पर समझता हूँ कि ये दौरा इंटरेस्टिंग दौरा था, चूँकि चीन की जिस तरह की दबी दबी हमायत रूस को रही यूक्रेन पर रूस के हमले के बाद, सप्लाई चेन भी इशू है, बहुत सारे इश्यूज़ हैं, इंडो पैसिफिक भी इशू है, और ख़ास तौर पर प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी के अमेरिका जाने से पहले टोनी ब्लिंकन जो मिलकर आए हैं चाइनीज़ ऑफिशियल से, इवन वो चाइनीज़ प्रेसिडेंट से मिले, तो आ, मेरा ख्याल है कि इसमें यही बहुत बड़ी खबर है कि पाँच सालों बाद और इतनी सख्त बयानबाजी के बाद कोई हाई प्रोफाइल अमरीकी ऑफिशियल चाइना गया, बातचीत हुई। मेरा ये भी गैस है कि शायद अमरीकी वाटर टेस्ट भी करने गए, ये देखने भी गए कि जो अब तक उन्होंने प्रेशर चीन पे डाला था पाँच साल, सात साल के दौरान, उसका चीन कैसे रिस्पॉन्ड करता है। और कहा जाता है कि दो दिन के इस विज़िट में को दस घंटे के करीब टोनी ब्लिंकन की मुलाकातें चाइनीज़ हाई ऑफिशियल्स के साथ रहीं। अब उनकी तफसीलात सामने तो शायद धीरे धीरे आएँ और वो भी अमेरिका की तरफ से आएंगी, चीन की तरफ से तो ऐसी बातों को खोला नहीं जाता, उनका तो कल्चर, पॉलिटिकल कल्चर उनकी कम्युनिस्ट पार्टी का ऐसा नहीं है। तो अब ये आएंगी तफसीलात और फिर उसके बाद आने वाले महीनों सालों में जो बयानबाजी मज़ीद होगी, जो एक्शन और रिएक्शन दोनों मुल्कों की तरफ से वाइस वर्सा होगा डिफरेंट इश्यूज़ पे, उस पर हमें कुछ अंदाज़ा होगा कि ये मुलाकात क्या मानी रखती थी और उसकी क्या अहमियत थी।
चलिए आखिर में थोड़ी सी बात पाकिस्तान के सियासी मंजरनामे के हवाले से। सो वहाँ की जो ताज़ा तरीन सूरत हाल है उस पे आपका क्या तबसरा है?
देखिए, पाकिस्तान की सियासी सूरत हाल में जो ख़बरें वहाँ से आ रही हैं उनके मुताबिक इलेक्शन शायद नवंबर में हो जाए और शायद ये जो गवर्नमेंट है, सिटिंग गवर्नमेंट, कोलिशन गवर्नमेंट, ये डिसॉल्व चूँकि इसको होना है वहाँ के कॉन्स्टिट्यूशन के मुताबिक अगस्त में, तो शायद ये गवर्नमेंट उस तारीख के आसपास डिसॉल्व हो जाए। वहाँ का मीडिया और वहाँ के journalist care taker prime ministers के नाम भी ले रहे हैं कि जी ये नेक्स्ट केयर टेकर गवर्नमेंट जो बनेगी उसके ये होंगे प्राइम मिनिस्टर। अब उसमें इमरान खान की पार्टी जो आज से इवन दो महीने पहले तक बड़ी इंपॉर्टेंट पार्टी थी, जिनके बारे ये इम्कान था कि वही स्वीप करेंगे, वो पार्टी इस वक्त बिल्कुल पीछे धकेल दी गई है और उसकी कोई हैसियत नहीं रही। और मुझे नहीं लगता कि अब इमरान खान की पार्टी का अगले इलेक्शन में कोई कोई बड़ा रोल होगा या कोई बड़ी पार्टिसिपेशन हो सकेगी। अब एक नई पार्टी पाकिस्तान में बना दी गई जो इमरान खान की पार्टी से जितने लोग टूटे हैं उनमें से बेशतर उस पार्टी में चले गए। पता नहीं इस्तेहकाम पाकिस्तान पार्टी उसका नाम है। तो ये वो लोग हैं जो इमरान खान के नाराज़ साथी हैं, साबका साथी हैं, तो उन्होंने पार्टी बनाई। तो बहरहाल लगता ही है कि पाकिस्तान की इस्टेब्लिशमेंट ने वो पार्टी खड़ी की है जो पीटीआई से लोग टूटे हैं और जो पीडीएम की पार्टियां हैं, चाहे पाकिस्तान मुस्लिम लीग हो, चाहे ये पीपल्स पार्टी हो, मौलाना फ़ज़लुर रहमान ग्रुप हो, ये अपनी जगह पे एक्टिव हैं। और काफ लीग जो है चौधरी शुजात हुसैन की पार्टी, वो भी बहुत एक्टिव है। तो इसका मतलब ये है कि शायद पाकिस्तानी इस्टेब्लिशमेंट नहीं चाहती कि अगली बार यानी अगली सरकार का जो क्लियर मैंडेट है वो किसी को मिले। वो यही चाहती है कि ये सब थोड़ा थोड़ा उनको केक का हिस्सा मिले, फिर जब इलेक्शन हो जाए तो ये अपने केक के हिस्सों को इकट्ठा करके फिर एक हंग पार्लियामेंट बनाए। तो यही दिख रहा है। और जो इस वक्त पाकिस्तान के सियासी हालात हैं वो पाकिस्तान के माली हालात के साथ बहुत बुरी तरह जुड़े हुए हैं, चूँकि शदीद इकनॉमिक क्राइसिस है जिसकी अभी हमने पीछे बात की। आईएमएफ का जो अगला स्केड्यूल भी है जिसमें आ, कुछ लोग उम्मीद कर रहे थे कि पाकिस्तान को उसमें रखा जाएगा, वो भी पाकिस्तान उसमें नहीं है। इसीलिए पाकिस्तान के जो फॉरेन माफ़ कीजिएगा, इसलिए पाकिस्तान के वज़ीर दिफा ने अमेरिका को कहा कि जी आप हमारी कॉस्ट पे कुछ ना करें, यानी वो आईएमएफ की मदद लेना चाहते हैं। तो और फिर इसहाक डार ने ये कहा कि आईएमएफ जो है वो जियो पॉलिटिक्स खेल रहा है, ये एक बहुत वाज़ेह बयान है। तो इसका मतलब ये है कि पाकिस्तान के लिए बहुत बड़ा चैलेंज है। अब देखना ये है कि वहाँ क्या वाकई इलेक्शन हो हो पाएंगे। मेरी ज़ाती राय में इलेक्शन हो पाएंगे, इसीलिए इमरान खान की पार्टी को पैरालाइज किया गया है, क्योंकि उनकी हरकतें भी कोई ऐसी अच्छी नहीं थी। इमरान खान के अपने भी बहुत ही अहमकाना नैरेटिव थे। और फिर ये जो नौ मई का वहाँ पे वाक़या हुआ, चाहे उसमें स्टुपिडिटी भी शामिल है, चाहे उसमें कोई इमरान खान के मुताबिक कोई साजिशें भी शामिल हैं, मगर उसके बाद, उस वाक़ये के बाद, नौ मई के दिन के बाद अब इनकी पार्टी बिल्कुल दीवार के साथ लगी हुई है। मगर ये भी फॉर द टाइम बीइंग है, ये भी शायद आगे इनको जिसे कहते हैं रिस्टोर कर दिया जाए शायद इस इलेक्शन के बाद, चूँकि इस्टेब्लिशमेंट को फिर किसी न किसी की ज़रूरत तो पड़ेगी। तो बहरहाल पाकिस्तान जिस तरह के इकनॉमिक हालात से गुज़र रहा था उसी की कंटिन्यूशन है, जिस तरह के पॉलिटिकल हालात से गुजर रहा था उसी की कंटिन्यूशन है। मगर ये जो कंटिन्यूशन है इस वक्त की, या ये जो एक्सटेंशन ऑफ कंटिन्यूशन है, ये काफ़ी हॉरिबल है। शायद इतनी हॉरिबल पाकिस्तान और पाकिस्तानियों ने नहीं देखी।
चलिए बिल्कुल आखिर में उन पाकिस्तानियों की हालत ज़ार पर रोशनी डालिए जो ह्यूमन ट्रैफिकिंग या ह्यूमन स्मगलिंग के हाथों जान गंवाते हैं। प्लीज़ आप अपनी राय दीजिए।
देखिए, ये तो आए दिन इस तरह के वाक़यात होते रहते हैं। लीबिया हो, मिस्र हो, तुर्की हो, मतलब इस तरह की जगहों से जो स्मगलर्स हैं, जो इंसानी जानों की स्मगलिंग करने वाले हैं, मैं तो ये कहूँगा, वो ह्यूमन ट्रैफिकिंग के जो लोग हैं, वो लोगों को वहाँ से निकलवाते हैं और कहते हैं जी अब आपको हम यूरोप पहुँचा देंगे, यूनान के बॉर्डर पे या इटली के बॉर्डर पे। और ये बातें, ये वाक़यात हम साल हर साल से देख रहे हैं। अब ये बहस फिर से एक बार छिड़ी है जब ये यूनान के करीब एक कश्ती उल्टी, जिसमें कैपेसिटी तो शायद कोई सौ लोगों की होगी, मगर कहा जाता है उसमें सात सौ लोग थे और कहा यह जा रहा है कि अस्सी के करीब पाकिस्तानी भी लापता हैं और गालबन दो तीन दर्जन की तो लाशें भी मिल चुकी हैं। अब पाकिस्तान में ये बहस छिड़ चुकी है और 19 जून को, यानी आज ही के दिन, पाकिस्तान के वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने योम सोग भी मनाने का ऐलान किया था। अब ये जो ह्यूमन स्मगलर्स हैं वो पाकिस्तानी भी हैं, अफ्रीकी भी हैं और इस कश्ती में सिर्फ पाकिस्तानी नहीं थे, दुनिया भर के बहुत सारे बेबस लोग थे जो अपनी बेबसी का तदारक करने के लिए अपने अपने मुल्कों को छोड़ के बेहतर दुनियाओं का रुख करना चाहते हैं, ताकि वहाँ से उनका एक ही एजेंडा होता है शुरू में तो कि अपने आप को इकनॉमिकली इतना कर लें कि अपनी फैमिलीज़ को रोटी खिला सकें। इससे बड़ी उनकी कोई ख्वाहिश नहीं होती, इससे बड़ा उनका विजन भी नहीं होता। वो बेचारे उसी तरह के रवायती से लोग होते हैं, वही माइंडसेट होता है। जिन मुल्कों को वो जाना चाहते हैं नॉर्मली उन मुल्कों से उनकी कोई मोहब्बत नहीं होती। मगरब के ख़िलाफ़ उनकी दिल में वो बेचारों का कोई कसूर नहीं होता, उनके ख़िलाफ़ एक भरा होता है मादा कि ये तो काफिर लोग हैं और ये है वो, लेकिन फिर भी वो सिर्फ रोटी की तलाश में निकलते हैं और आते हैं। और यहाँ पे हम कनाडा में, अमेरिका में देखते हैं बहुत सारे लोग, हज़ारों लोग इस तरह आ भी चुके हैं इन मुल्कों में, सेटल हो जाते हैं, बहुत आगे चले जाते हैं। फिर वो अपनी उन मुसीबतों को भूल के फिर वो अपने माइंडसेट के एजेंडे पे चल निकलते हैं। खैर ये तो अलग बहस है, इस पे तो हम फिर एक पूरा शो कर सकते हैं। लेकिन ये जो ह्यूमन ट्रैफिकिंग का मामला है ये बड़ा अफसोसनाक है और पाकिस्तान में ये बहस छिड़ी हुई है कि भाई आफ्टर ऑल ये रोज़ी रोटी के चक्कर में लोग कब तक ज़िंदा भागते रहेंगे।
ठीक है, लेकिन इसके साथ साथ अब इसको पोलिटिसाइज भी पाकिस्तान में किया जा रहा है। इमरान खान की जमात ये कह रही है कि जब से मुझे इकतदार से निकाला, हमारे कायद को इकतदार से निकाला, तो लोग पाकिस्तान से भाग रहे हैं। ठीक बात है कि लोग ज़रा अब ज़्यादा तादाद में पाकिस्तान से भाग रहे हैं, ये इमरान खान का कहना गलत नहीं है, लेकिन मेरा उनसे ये भी सवाल है कि कब लोग भागने को तैयार नहीं थे। अभी पीछे मैं बात कर रहा था कि अमेरिका से नफ़रत की बात भी है और बाहर वीज़े के लिए लंबी लंबी लाइनें भी लगी हुई हैं। तो मैं ये समझता हूँ कि असल में मैं आखिर में बात को कंक्लूड करूँगा, चाहे ये ह्यूमन स्मगलिंग का मामला हो, चाहे सियासी सोच का मामला हो, चाहे माली बहरान का, इकनॉमिक क्राइसिस का मामला है, पाकिस्तान में पाकिस्तानियों को अपने माइंड सेट अपने माइंड सेट को चेंज करना होगा। कब तक दूसरों के लिए नफ़रतें भी दिलो दिमाग में पालते रहेंगे और फिर उन्हीं के पास जाके, उन्हीं के देशों में रह के रोज़ी रोटी भी कमाना चाहेंगे। ये मामला सिर्फ इन बेचारे गरीब लोगों का नहीं है, इन पर तो मुझे तरस आता है चूँकि इनको तो इतनी विजडम नहीं है, लेकिन जो पाकिस्तान के अरबाब अख्तियार हैं, जो एलीट्स हैं, वो इतने बड़े बड़े हुब्बुल वतनी के नारे लगाते हैं, दावे करते हैं। मैं उनसे पूछना चाहता हूँ कि किस बुनियाद पर वो इतने बड़े बड़े दावे करते हैं? अपने मसाइल को अगर वाकई ये हल करना चाहते हैं तो अपने माइंडसेट को चेंज करें, अपने रवैयों को चेंज करें। इनका इंडिया के साथ क्या फड्डा है? कश्मीर कहते हैं ना, कश्मीर तो ये आज तक एक इंच ले नहीं सके। कश्मीर के नाम पे ये बिलियंस एंड बिलियंस डॉलर खर्च कर चुके हैं। वही बिलियंस एंड बिलियंस डॉलर अगर इनकी पॉलिसी अच्छी होती, माइंडसेट अच्छा होता, तो वही बिलियंस एंड बिलियंस डॉलर पाकिस्तान के इन गरीब लोगों की बहबूद पर, यानी इनके लिए इंडस्ट्रीज़ बनी होती। पाकिस्तान में अब इमरान खान दावे करता रहता है कि जी ये जो पाकिस्तान से बाहर बसते हैं पाकिस्तानी, ये पाकिस्तान के मसाइल हल कर सकते हैं और ये मेरे साथ हैं। वो इतनी बेवकूफ़ी से ये बातें करते हैं, मुझे हैरत होती है। भाई पाकिस्तान में इंडस्ट्री लगेगी, इंडस्ट्री तो ये अपने साढ़े तीन साल पौने चार साल दौर में तो लगा नहीं सका। वो कैसे लगेगी? वो इस तरह लगेगी कि जब दुनिया से झगड़े पाकिस्तान वाले ख़त्म करेंगे। इंडिया से सुबह शाम के झगड़े हैं, अफगानिस्तान से झगड़े हैं, ईरान के साथ झगड़े हैं, मिडल ईस्ट के साथ ये गलत पॉलिसियां बरतते रहते हैं, चीन इनसे खुश नहीं होता, यूरोपियन दुनिया इनके साथ नहीं है। फॉर गॉड सेक ये अपने माइंडसेट को चेंज करें। तो जब तक ये अपने माइंडसेट को चेंज नहीं करते, जब तक अपनी पॉलिसियों को चेंज नहीं करते, खामखा की दुश्मनियाँ जो उन्होंने पाली हुई हैं और उन दुश्मनियों की बुनियाद पर जो सुबह शाम ये विर्द करते रहते हैं, वो विर्द करने की बजाय ये पीस का विर्द करें और तभी इनके हालात ठीक होंगे और इस जैसे जो मसाइल हैं वो तभी ख़त्म होंगे या कम होंगे, क्योंकि फिर लोगों को मुल्क इतनी डेस्परेशन में छोड़ने की ज़रूरत नहीं होगी। लोग कहेंगे कि हमें यहाँ भी रोज़ी रोटी मिल सकती है, नौकरी मिल सकती है। तो जब तक ये जो ऑफ कोर्स एलीट क्लास है, जो पाकिस्तान के नाम निहाद दानिश्वर है, ये अपने रवैयों को, माइंडसेट को, सोचों को ठीक नहीं करते, ये मसाइल और दीगर माली सियासी मसाइल कभी हल नहीं होंगे पाकिस्तान के।
गोरा साहब, आपका बहुत बहुत शुक्रिया आज हमारे साथ अपने सियासी तबसरे और सियासी ख़यालात का इजहार करने का। व्यूअर्स, आज का ताहिर असलम गोरा शो बिला तकल्लुफ़ मेरे साथ देखने का बहुत बहुत शुक्रिया। Subscribe TAG TV YouTube channel and press the notification button.